महराज के चरनाम आई थी जब इनोंने कुछ दिन सत्संग किया और स्वामी जी महराज के सुने और वे बचन इरद्यम समा गए तब इनके प्रेम की हालत अजीब थी जब स्वामी जी महराज बचन या अर्थ पोथियां का करते थे तब इनके आखे सुरक खंगारा सी हो जाती थी आंसु बार बार टपकते थे क्योंकि इस बुक्की में पहले बूत था कोई रहते थे और बहुत देर तक यानि गंटों उन वचनों का नसा बना रहता था और फिर जब स्वामी जी महराज कथा से फुर्शत पाकर उका पीते थे उका पीते थे स्वामी जी ये तो पारत ओने थे फिर ये उका भी हो जैता है बूत बनने थे फुर्शत पाकर उका पीते थे या अभ्यास का रस लेते थे या कुछ कथा कहने बैठते थे तो बुक्की जी महाराज के चरणों कांगु ठामों में रखे हुए गंटों चरणामर्दकारस लेती रहती थी और जब कोई मत्था टेकने वास्ते हटाना चाता तो वे चरण नहीं छोड़ना चाती थी तब मत्था टेकने वालों से कह दिया जाता था कि तुम दूसरे चरण पर मत्था टेक लो उस प्यासी को मत्थाओ अपने आत्मा और थोड़ा सा याँ आप कंसेट क्लियर करते हैं ये रद्धा स्वामी आले के कहा करें सर्दालू के पूर्ण संत की पहचान है वो चरण नहीं छोड़ाता ये दंथ का थाई बना लिकिए उनका बेठ्था वो एक दो किलो मेटर दूर को नजिक दा नहीं सकता क्योंकि वहां थोग के बाह में चलेगी बोली आत्माई और ये इनका परमदनी चर्ण छुआ है मत्था टेक क्या करते हैं इसके चर्णों में तो इसका मतलब यो पूर्ण था ही नहीं आपकी डेफिनेशन के अदार से लेकिन ये डेफिनेशन नहीं संत की देखिएगा जब मत्था टेकने वाले एक से कह दिया जाता था कि तुम दूसरे चर्ण पर मत्था टेक लो और इस प्यासी को मत खटाओ और वह बयान किया करती थी मुझे इसमें ऐसा रसाता है जैसे कोई दूज पीता है इनके बजन का ये हाल था कि आठ गंटे नो गंटे रोज बजन किया करती थी और बहुत गेरे नंताही नवे उस पड़ी रहती करे थी बजन बजन क कहा करे जब दूठा गयान ध्यान का लावे बाद बिदाचतर आई इनको स्वामी जी महराज के दर्शनों का पूरा आधार हो गया था आधार वह उनी न दिखिया करते सामने और सुर्थ भी उंचे देश में पहुंचती थी जब स्वामी जी महराज अंतर ध्यान हुए तब बुक्की जी की ये कैफियत हुई कि दिन रात बेहुंस पड़ी रहती थी स्वामी जी की मरत्यू होगी उसके बाद और दो दो दिन हाजत हजोरी को भी रफा करन नहीं जाती थी यानि फरे सौन भी नहीं जाती थी और सुर्थ स्वामी जी महराज के चड़नों में लगी रहती थी करीब डेड़ में ने के ये हाल रहा तब सब को खौप हुआ कि साए दिन की दे छूट जावे तब स्वामी जी महराज ने इनको दर्शन दिये और फरमाया कि जिस तरह तुम सेवा पेश्तर किया करती थी उसी तरह से करो केक रहा करती पहले स्वामी जी का उकाब रहा करती और रोटी खौए करती तो उसी रोज से भूक की जी भोग त्यार करती थी और लेख कहता है कि मेरे पनी गली के मकान पर पहले के दस्तूर से माफिक पलंग बिचाती उस भूथ की खातरे और वो भूत बुक्की में थाए वारवटी बनावा है वकबर है और वह पलंग अभी तक बिछा रहता है गर्ज की जिस तरह से पेश्तर सिवा किया करती थी उसका जिन्दजी वकबर के प्याय करती थी कहते है उसी तरह से कुल काम करने लगी और स्वामी जी महराज उनको ज्धान के समय में परगड़ दर्शन देते थे और कुल सेवा उसी तरह कबूल करते थे वो भूत बुक्की में बढ़का हो कापी हो था और बढ़िया माल खाओ था ये देखिएगा स्वामी जी महराज उनको ज्धान के समय में परगड़ दर्शन देते थे और कुल सेवा उसी तरह कबूल कर फरमाते थे अर्शत लोग से ले गए ते फिर अड़कापी ना हो थे वह ये तरह गज़े बढ़िया जैसे की अंतरधान होने के पेशतर करते थी यानि मर्टों से पहले जिस तरह उकापी आ करते रोटी खाया करते उनकी बनाई हुए इसी प्रकार वह बुक्की पलंग पर Бेठ़ है उसमें वह भूत उकाप रोटी खावा पहले और फिर उकापी वह बुक्की जी को महराद उनके आखरी दम तक परगड रहे यान उसके माँ भूत आखरी सांस तक रहा यहां तक कि जिस किसी को जब कोई बात स्वामी जी महराद से अर्ज करनी होती थी तो वे बुक्की जी के जरिये से दिर्फात कर लिया करते थे अब बुक्की का गब लागरते बुक्की बो थाए वो उसके पुरसनों का उतर देता यहां देखा जिए उकितने बोले बुक्की की दाल यानि बुक्की जी अब धास के समय स्वामी जी महराज को परगट करके हम कलाम हुआ करती थी इस नियाज मंद को भी जब कभी भीड के समय पर घबराट होती थी और किसी तरह से अकल काम नहीं देती थी जब मेरे पापत्ति आ जा जा थी लेख करा उसका छोटा वाही शिवदाल जी का परताब सिंग जी के जब मेरे पर कोई भीड पढ़ जाती थी मेरे पर कोई पत्ति आ जाती थी तुम मेरे अकल काम नहीं देती थी तब भुकी जी के जरिये से स्वामी जी महराज का हुकम लिया करता था यानि उसका कहता था मुझे यापत्ति आ गर भूत वोल का बता करता था भुकी में और जैसा हुकम होता था वो भूत जो आदेश देता था बुक्की में उसी के मुआफिक बंदा कारबंद होता था और इसी तरह राय साहब ने भी मोज की थी कि बुक्की के जरिये से दो चार बार हुकम हासल किये थे जैहो बुक्की की और गिल है इनके गुरू जी की जो बूत्पन के इसमें उक्का पाड़ा रीवती चुर्मे मांगए एक बगत कह रहा था जी मेरा चाचा अरादा स्वामी था को बीस साल पत्ती साल थे और डाई गंटे सुबह डाई गंटे स्याम चद्र डाल के उपर और कती टस से मसनिवाया करता और उक्का पिया करता और चुर्मा खान का गंटा लाड़ा था वो चुर्मा बहुत खाता था उसकी मर्त्यू होगी फिर वो अपनी पूतरवदू मां का बोलन ला गया और एका दा ऐसा बविस्या की वानी भी कर देता था वो हमारी साची हो जाती थी लेकिन वो तंग गणा कर रहे था उस पूतरवदू को काम नहीं करन दे सारा दिन वा लोटी रहे पड़ी रहे और उठते चुर्मा मांग गया फिर उक्का पी वे अब रोज चुर्मा किते लाओ उसके लिए फिर कई जगे लाज करानी की चेश्टा की नई बात बढ़ी कहते हैं आप का उपदेश दिलवाया उस पूतर वो दूते हैं जब मारे परिवार का पीछा चुटा हो ताचा भी उतते हैं तो पुन्यात्माओ ऐसे ही ये शिवद्याल जी है जाप तक रहे ये अटबट नाम इनका ग्यान सुन लिया आपने कहते हैं जूटा ग्यान है और ध्यान कहा लाओ को ते ध्यान लगाओ तेरे कुट्टी तो सुरू करते हैं हम तो जाओगे कहां जब आपकी थूरी ही गलत है प्रैक्टिकल के करोगे तुम वोई सत लोक वोई सचकंड अर वोई सत लोक है और वो सत नाम ये तो थ्यान कहा नागा लगा रहे हो ये बाद विवाद है ये चतुरा ही नागा रहे हो तुमारे पास ग्यान नहीं है कहते है फर मातना चातुर पराणी चोर है ये मूड मुगत ने ठोट और संता के नहीं काम के इनको देगर जोट अगर इतना ग्यान पर टेक्स देखकर भी ये नहीं समझ माते हैं तो ये मूड बेक्ती हैं ये पक्ती के योग नहीं है तो पुने अत्मा सोब आगे आपका आपको इज्ञान सुन को मिल रहा है और परमात्मा कहते है समझा है तरशे दरपाओ वहर नीरे सादाओ बोला सत्गुर्दे साथ साहे परम पिता परमात्मा सारी सिरिष्टी के रचन हार कुल मालिक हम सभी आत्माओं के एक मातर हमारे पिता जनक ये कबीर परमेश्वर जी है वो परमकसर ब्रम है वो सत्थ पुरस है और वो परमेश्वर अपने गुण अनुसार अपने सभाव अनुसार लीला करने के लिए अपने सत्थ लोग से चल कर आते है उपर आकास में सुन सिखर में सबसे उपर प्रमात्मा का एक सत लोक है, सनातन परमदाम है और सनातन परमदाम के अंदर चार विभाग हैं चार हिस्सों में बाटा गया है, पर्थम का नाम सत लोक उसके उपर जो है वो अलख लोक उस से उपर जो है वो अगम लोग और लाश्ट वाला जो है अकैलोग वो परमातमा सत लोग में जिस रूप में रहता है उसको सत पुरस कहते हैं और सत पुरस की सत लोग के अंदर सरीर की कितनी रोजनी है एक रॉम कूप में करोड़ सुरिय करोड़ चंदर्मा दोनों की मिली जुड़ी रोस्री भी फिकी रह जाती है इतना तेज है उस पर मेश्वर के सरीर का बॉड़ी का वो सत्पुर्स कहलाता है उसके बाद अलग लोक में अलग पुर्स कहलाता है वहाँ वो एक ही प्रमात्मा अन्य रूप में रहता है उनके स्रीर की वहाँ रोसनी और अच्चाधिक है एक रॉमकूप की सोभा अरब सुरियों के तुल है उसके उपर अगम लोग है अगम लोग में प्रमात्मा अगम पुरस नाम से रहता है और वहाँ प्रमात्मा के रॉमकूप की सोभा खरब सुरियों के तुल होती है और जो लास्ट वाला है जो पॉरसन है अमरपुरस नातन परमधाम का उसको अकैलोग कहते हैं वहाँ परमेस्वर अनामी नाम से रहता है अनामी और वहां प्रमात्मा के इरॉमकुप की सोभा संग्छय जैसी रोसनी की है अपने आत्मा वो प्रमात्मा वो अपने सतलोग से चल कराता है उस प्रमेश मेरका वस्त्विक नाम कवीर है कवीर कवीर देव वेदयोम से कवीर देव कहा है वे कुरान स्वीर में उसे अल्लाहु अकबर, अल्हा कबीर कहा है, कबीर अल्हा कहा है, और जिन मापुरसों ने परमात्मा का साक्षात करुआ, उन्हें उसे कबीर कहा है, कबीर सहब, ये वही प्रमात्मा है जो बनारस में 120 वरस तक रहकर चले गए सहसरी राये थे, सहसरी लिए चले गए थे इनकी जनम और मर्चू नहीं होती है इस प्रमात्मा का सरीर एक ततव यानि नूर से बना है, तेज ततव से बना है प्रमात्मा का सरीर तो है लेकिन सुक्रम अकायम ऐसनाविरम माता पिता के सेयोग से बने हुए काया नहीं है नाड़ी आजी के जोड़ दुगार से प्रमात्मा की काया नहीं बनी है वो स्वंभू है, स्वंभू में स्वंभू अपने आप बनने वाला जिसका कोई जनक ना हो लेकिन वो साकार तो है लेकिन उसका जनक कोई नहीं उसका स्वम्भू कहते है यजुर्वेद जह नमबर चालिश के सलोक नमबर आठ में सपष्ट किया है के सैप्री आगात सुक्रम अकायम ऐ वरनम ऐ सनाविरम ऐ पाप विदम यथा तथ्य अर्थान सास्वतीब है समाभै वो परमात्मा कवीर मनीसी वो परमात्मा कवीर मनीसी यथा तथ्य अर्थान वो परमात्मा कवीर देव है सरवज्य कवीर है दो स्वम्भू है स्वम्पर गट होता है उस परमात्मा की काया पास्ततों से बनी हुई नहीं है पुनातमा परमातमा की परिवासा ही बदल डाली इन अग्यानी रिसीमे रिसी और गुरूँ ने कोई तो ब्रहम को ही फाइनल गोड़ बताता है कम्पलीट गोड़ बताता है कोई बिर्मा जी को, कोई विष्णु जी को, कोई सिर्द्जी को ही पूर्ण परमातमा बता करके पूरे मान उस्ति को भरमिद कर रहे है फिर अन्य अग्यानियों ने तो तो कहां तक लाछोड़ा हमारे को 10-20 इटों से एक सोटा सा मड़ी बनाई वहीं पर पूजा प्रारम करवा दी साश्टर वुर्द साधना करवा के हम सभी को काल के जालमे चौकस फशा दिया वो प्रमात्मा सुम आते हैं अपनी पैरी आत्माओं को यथारत क्यान बताने के लिए और काल के लोक से छुडवा कर सतलोक लिजाने के लिए इस काल को जब निसकासित कर दिया